नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम RAJUVAS BIKANER से संबंधित महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करेंगे। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हो, सारे स्टूडेंट दोस्तों एडमिशन लेटर का इंतज़ार कर रहे हैं कि न्यू एडमिशन लेटर कब आएगा। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग मैं आपको एक अपडेट देना चाहूँगा। हालांकि दोस्तों आपको पता है कि RAJUVAS सही सिस्टमेटिक कोई काम नहीं कर पा रहा है। सारे स्टूडेंट के जैसा मेरे पास फीडबैक आ रहा है दोस्तों, कहीं ना कहीं वो ये RAJUVAS BIKANER के काम से नाखुश हैं। लेकिन स्टूडेंट हो सकता है उनकी कोई व्यक्तिगत समस्या हो, अपन को भी देखो कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए उनके साथ, क्योंकि देखो अभी जो लास्ट बार दोस्तों जितनी सीटें वैकेंट रह चुकी थी उन सभी वैकेंट लिस्टों की कॉलेज बाय कॉलेज लिस्ट जारी कर दी गई थी, जितनी भी सीटें थीं। तो दोस्तों अभी तक उन्होंने जो उसके बाद नेक्स्ट COUNSELING हुई उसकी अभी तक कोई वैकेंट सीट जारी नहीं की है। ना ही ये बताया गया कि किस कॉलेज में कितनी सीटें हैं, ना इसके अलावा दोस्तों ये बताया गया है कि किस कॉलेज में कितनी सीटें भर चुकी हैं, लास्ट किस नंबर तक सीटें भरी हैं। हालांकि दोस्तों अगर वो ये कुछ बता दें, ये अपडेट दे दें तो उन पर कोई बड़ी समस्या नहीं है, छोटा सा काम है। हज़ारों स्टूडेंट जो RPVT से दोस्तों उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं, उनका थोड़ा सा एक उनको कॉन्फिडेंस मिल सके या फिर उनको लग जाए कि हाँ हमें अब समय बर्बाद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उनको उन्होंने दोस्तों कहीं ना कहीं मिस्टेक की है, उनको ये बताना चाहिए था कि इतनी सीटें भर चुकी हैं, इतनी खाली हैं, क्योंकि अगर एक आइडिया स्टूडेंट को ये लग जाए तो कहीं ना कहीं ये कंफर्म हो जाए कि हाँ अब मेरा नहीं हो सकता या मेरा हो सकता है, इतनी सीटें इतना कट ऑफ गई है। और सबसे बड़ी दोस्तों स्टूडेंट अभी भी मेरी जिन स्टूडेंटों से बात होती है ये समस्या आ रही है कि वो अपनी रैंक को लेके बड़े खुश हैं कि सर हमारी तो 311 रैंक है, हमारी 219 रैंक है। मैं एक बार आपको बता देता हूँ, वैसे मैं हर वीडियो में लाइन डालता हूँ कि स्टूडेंट्स एक रैंक पे कम से कम दस दस आठ आठ बच्चे हैं। नीट की तरह नहीं है कि सात सौ बीस बीस बार दो लड़कों के आए, शोएब आफ्ताब और आकांक्षा के, फिर भी उन्होंने फर्स्ट और सेकंड रैंक डिफेंड की है। लेकिन RPVT में ऐसा नहीं है, अगर एक रैंक पे दोस्तों बीस बच्चे तो बीस की एक ही रैंक शो कर रही है। आप खुद देख लो, आपके जितने भी फ्रेंड्स हों या कोई भी हो, किसी भी स्टूडेंट की रैंक अब तक मैंने कम से कम ढाई हज़ार स्टूडेंटों प्लस बात कर चुका हूँ, सात सौ से ऊपर रैंक नहीं आई है, जबकि चौदह हज़ार के समथिंग स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है। तो दोस्तों आप अभी भी समझ लो, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी ढाई सौ रैंक है या फिर मेरी तीन सौ रैंक है तो मैं सेफ जोन में हूँ, भाई आप कम से कम अपनी रैंक का मल्टीप्लाई एट या टेन से करके मानो, तब आपकी रैंक का एक आधार मिल सकता है। तो आप इस भरोसे में ना रहे अगर आपकी ज़्यादा रैंक है कि मुझे मेरी अच्छी रैंक है, मेरी तो हो ही जाएगा। इसके अलावा मैं दोस्तों बता देता हूं कि कुछ स्टूडेंट या फिर कईयों का ये मानना है कि आज या कल के अंदर नया वो सीट अलॉटमेंट जारी हो सकता है। दोस्तों हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि पिछली बार उन्होंने नेक्स्ट COUNSELING के लिए अलॉटमेंट लेटर तभी जारी किए थे जब लास्ट COUNSELING की जितनी भी वैकेंट सीट थी उन सब का नोटिस जारी कर दिया, लेकिन अभी तक वैकेंट सीट का कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है दोस्तों आज शाम तक या कल तक नोटिस जारी हो जाए, उसके बाद ही तुम्हारा नया अलॉटमेंट लेटर जारी हो। दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि इस बार वो वैकेंट सीट का वो लिस्ट जारी ना करें, डायरेक्ट अलॉटमेंट लेटर निकाल दें, क्योंकि कोई कहना मुश्किल नहीं है इनके बारे में, क्योंकि कई अपडेट ऐसी हैं जो निर्धारित समय पर राजूवास ने स्टूडेंट के लिए प्रोवाइड नहीं कराई हैं। तो दोस्तों मेरा जो खुद का अनुमान है ये लगता है कि हो सकता है अगले एक दो दिन या आज शाम तक, हर स्टूडेंट का अलग अलग है यार, कोई बताना कंफर्म हो नहीं रहा, फिर भी आप इंतज़ार कीजिए, जल्दी ही जितनी सीटें खाली रह गई हैं नया अलॉटमेंट लेटर आपका जारी कर दिया जाएगा, उसके रिगार्डिंग जो अपडेट जाएगी, क्योंकि हमारे इधर नेट की समस्या होने की वजह से दोस्तों ये भी नहीं आइडिया लग पाया कि कितने नंबर तक सीटें मिली हैं, कितने नंबर तक सीटें नहीं मिली हैं। तो आप इंतज़ार करो अलॉटमेंट लेटर का, जैसे ही दोस्तों अलॉटमेंट लेटर जारी हो जाएंगे या लॉगिन होना स्टूडेंट का स्टार्ट हो जाएगा, मैं आपको बता दूंगा। अब मेरे यहाँ नेट की सुविधा भरपूर आ रही है, तो जैसे जैसे स्टूडेंट मेरे कॉन्टैक्ट में आएंगे दोस्तों आप तक क्या कट ऑफ रही है, कितनी सीटें वैकेंट रह चुकी हैं, नेक्स्ट COUNSELING में कट ऑफ जाने की क्या संभावना है, कितने स्टूडेंटों को इंतजार करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, इस प्रकार की तमाम जानकारी के लिए दोस्तों मैं नई वीडियो बना के आपको अपलोड कर दूंगा। इसके अलावा स्टूडेंट मेरे पास कॉल फ़ोन कॉल आ रहे हैं कि सर हमें वेटनरी नहीं करनी है, हमें दोस्तों एमबीबीएस करनी है और हमारा बजट नहीं है, तो उनके लिए दोस्तों मैं एक मैं खुद कजाकिस्तान से एमबीबीएस कर रहा हूँ, सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। अगर आप बाहर से एमबीबीएस करना चाहते हो तो दोस्तों ये मेरा व्हाट्सएप नंबर, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, seven three five seven two two one two two four. इसके अलावा दोस्तों ये व्हाट्सएप में मैंने वेटनरी के बच्चों का एक ग्रुप बना रखा है, अगर आप उसमें जुड़ना चाहते हो तो अपना नाम, रैंक और अपने मार्क्स कितने वो सेंड कर दें, मैं आपको उस ग्रुप में जोड़ दूंगा। तो दोस्तों मेरा बस ये वीडियो बनाने का पर्पज़ ये था कि आप अलॉटमेंट लेटर का इंतजार करें और कोई उन्होंने अभी ऐसी अपडेट जारी नहीं की है। पिछले दस बारह दिन से जो लास्ट बार अलॉटमेंट लेटर की जो सीट मैट्रिक्स डाला था उसके बाद उन्होंने अपनी ऑफिशियल साइट पर अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं किया है। और दोस्तों हो सकता है वो आगे भी ना करें, क्योंकि कहीं ना कहीं लापरवाही है। जबकि आप देख सकते हो नीट एनटीए जो ऑफिशियली एग्जाम करा रहे हैं और काफ़ी बड़े इंडिया लेवल के एग्जाम है, वो पल पल में नोटिस जारी करते हैं, जिससे कि स्टूडेंट को आगे से आगे इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। लेकिन दोस्तों राजूवास को कहीं ना कहीं सुधार करने की आवश्यकता है। हो सकता है उनके पर्सनल कुछ कारण हों, लेकिन स्टूडेंट के कैरियर को देख के या स्टूडेंट के भविष्य को देख के उनको अपडेट होने की बहुत बहुत आवश्यकता है। और स्टूडेंट देखो, खुद से बड़ा मूल्यांकन करने वाला कोई नहीं होता। अगर अभी आपको लग रहा है कि मेरा नहीं हो सकता, क्योंकि आप सब जानते हो कोई बेवकूफ़ नहीं है इस दुनिया में, तो अभी से आप पढ़ाई चालू कर दो। नवंबर निकलने वाला है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई में आपका एग्जाम हो जाएगा, मई जून में, तो अभी आपके पास टाइम नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि मेरा नहीं हो सकता तो समय मत बर्बाद करो COUNSELING के चक्कर में। ये COUNSELING आपका दिसंबर का महीना भी निकाल देगी, फिर आपके पास केवल चार महीने बचेंगे, फिर आपके पास ऑटोमेटिक इतना प्रेशर आ जाएगा। तो अगर जिनको ऐसा लग रहा है कि मेरा नहीं होगा तो वो मत समय बर्बाद करो, अभी से पढ़ाई चालू कर दो। पाँच महीने में दोस्तों कुछ भी हो सकता है, दुनिया बदलती देखिए पाँच महीने में। तो मैं ये निवेदन करना चाह रहा हूँ कि जिनका नहीं हो रहा वो अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर दें, समय बर्बाद ना करें। और दोस्तों जिनको उम्मीद है वो अभी COUNSELING का वेट करें। इसके अलावा जो वीडियो आएगी मैं आपके लिए तुरंत अपडेट आएगी दोस्तों, जो भी नया नोटिफिकेशन आएगा आपके लिए सबसे पहले लेके आऊँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।